जो सो कॉल्ड लिबरल लेफ्ट ये सब जो मीडिया है दिल्ली का खासतौर से, क्योंकि इन्हीं को सब लोग फॉलो करते हैं। हकीकत बात तो ये है कि जो क्षेत्रीय पत्रकारिता है, यूपी में हो, बिहार में हो, किसी भी स्टेट में हो, वो सब एक झूठन लेकर आगे चलते हैं।
हम्म।
दिल्ली का मीडिया जो चीजें स्टैब्लिश करता है, उन अखबारों के संपादक दिल्ली में बैठते हैं सबके, और वो दिल्ली का जो मीडिया होता है उसी के एंगल के हिसाब से रिपोर्टर से कहते हैं भाई तुम इस एंगल पर खबर बना के भेजो, जबकि जमीनी हकीकत कुछ और है।
ठीक बात।
और जो जमीन पर फील्ड रिपोर्टर है जो काम कर रहा है फील्ड में, उसके पास अलग तरह के इनपुट होते हैं जो बहुत जेन्युइन होते हैं। अब देखिए अतीक अहमद और अशरफ का जो murder पुलिस कस्टडी में कल हुआ है, केवल 30 या 32 सेकंड के दौरान सारा घटनाक्रम हुआ, साढ़े दस बजे के करीब।
हम्म।
दरअसल था क्या कि 4 दिन के रिमांड पर एसटीएफ ने इनको लिया हुआ था, अतीक को और अशरफ को।
हम्म। हम्म।
और उसमें एक प्रोटोकॉल है कि जब आप रोजाना इन्हें थाने में पूछताछ के लिए ले जाएंगे, प्रयागराज का एक थाना है धूमनगंज, तो वहां से जेल से इन्हें रोजाना वहां ले जाया जाता था।
ठीक। हम्म।
तो सुबह ले जाते हुए इनका मेडिकल होता था और फिर जब रात में आप इनको वापस छोड़ने के लिए जेल जाते थे तो मेडिकल होता था।
हम्म।
इसका मतलब यह है कि हमने आपको हट्टा कट्टा स्वस्थ अतीक सौंपा था और आपने हमने वन पीस अतीक वापस किया है, उसकी पिटाई चिताई नहीं की है, जो होता है ना थर्ड डिग्री यूज कर लेते हैं, उस तरह की चीजें।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये एक बहुत अच्छा एक नियम है, कायदा है, जिससे जो कई दफा क्या होता है कि जो बेकसूर अपराधी कई बार बिना किसी उसके क्राइम में फंस जाते हैं, उन लोगों को इसका बड़ा लाभ भी मिलता है।
हम्म।
तो अब इसमें जैसे ही वो साढ़े दस बजे के करीब गाड़ी लेके पहुंची पुलिस की, वहां पर हॉस्पिटल है जो वहां का, वैसे तो उसका नाम कुछ और नाम बदलने गया है, कमला नेहरू वगैरह, लेकिन जो है वो पुराने जमाने का हॉस्पिटल है वहां का, अंग्रेजों का बना हुआ, उसी में उनका आ, मेडिकल होता था। तो वो गाड़ी से उतर के चले तो मीडिया वाले वहां मौजूद थे, उसमें आज तक वाले थे, इंडिया टीवी वाला भी शायद उसमें दिखाई दे रहा है, चार पांच लोगों के माइक दिख रहे हैं जो विजुअल्स चल रहे हैं, और वो उनसे बात कर रहे थे उनसे कि आप आज की पूछताछ में क्या हुआ, रोजाना ही पूछते थे वो।
हम्म।
उन्हीं मीडिया वालों के बीच में से तीन लड़के आते हैं और ये जो रिकॉर्ड बताया गया है, इस रिकॉर्ड के मुताबिक कि 18 सेकंड के अंदर 20 राउंड गोलियां उन्होंने मारी।
बड़े प्रोफेशनल ढंग से।
और बिल्कुल एकदम ढेर कर दिया मौके पर। और लवलेश तिवारी बांदा जिले का, अरुण मौर्य हमीरपुर और सनी सिंह कासगंज जिले के, ये तीन लोग इसमें लड़के अरेस्ट कर लिए गए। तो जो पहली थ्योरी वाले हैं, लिबरल मीडिया वाले जो हैं, जो महात्मा गांधी की तुलना कर रहे हैं कि जैसे महात्मा गांधी को गोडसे ने मार दिया था, उसी तरह से शायद इसको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म।
उन लोगों का ये कहना है कि इसमें ये तीन जो लड़के हैं ये प्लांटेड हैं, ये पुलिस ने प्लांट किए थे या फिर जो योगी सरकार है उसने एक योजना बनाई थी, पुलिस ने उसके कहने पर योजना बनाई थी कि इनको इस तरीके से मारा जाए और मीडिया की मौजूदगी में मारा जाए, खुलेआम मारा जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन मैं आपको बताऊं कि अगर आज आप प्रयागराज का अमर उजाला अखबार का एडिशन देखें, उसने पांच पेज story छापी है और उन्होंने दूसरे या तीसरे पन्ने पर ही एक बड़ी विस्तृत story छाप दी है और उसमें यह लिख दिया है, उन्होंने कल ही खुलासा कर दिया है इस पूरे घटनाक्रम का।
हम्म। जी। हम्म।
उन्होंने ये लिख दिया है उसमें story में कि ये जो तीन लड़के हैं ये हायर किए गए थे और जो एसटीएफ इनसे पूछताछ कर रही थी ये बहुत निर्णायक पूछताछ थी, चार दिन वाली।
हम्म। हम्म।
अब अतीक सारे वो नाम बता रहा था जो लोग इनके साथ जुड़े रहे हैं, जो पॉलिटिकल लोग इन्हें शेल्टर देते रहे हैं। सौ के करीब शेल कंपनियों के बारे में बता चुका था जो फर्जियां कंपनी बनी हुई थी, और पचास सफेद पोश लोगों के नाम उसने बता दिए थे। शामिल है वो फला नेता भी शामिल है, उनके नाम ले दिए थे, नाम बाहर आने बाकी थे। तो इसमें story ये कहती है अखबार की, पत्रकार ये लिखता है वहां का कि इसमें उन लोगों का हाथ है जिन लोगों के नाम वो बता रहा था।
हम्म।
अभी शायद एक दिन की पूछताछ और बाकी थी, तीन दिन हो चुके थे। तो उनका ये कहना था कि इसमें उन लोगों ने इस इनका murder करवाया है जिनका ये खुलासा करने वाला था।
ठीक।
और मैं आपको बता दूं कि योगी आदित्यनाथ को या उत्तर प्रदेश की सरकार को, पुलिस को अतीक अहमद को मार देने से कोई लाभ नहीं था।
हम्म।
ना रहता तो बहुत सारी चीजें सामने आती और जो पूरा इनका नेटवर्क है वो खत्म होता। अभी बहुत सारी चीजों की तह में जाना बाकी था, लेकिन अतीक अहमद से गलती होगी। अतीक अहमद ने जिस तरीके से उमेश पाल का murder कराया और उसका जो वीडियो फुटेज आप लोगों ने देखा भी होगा जो चला था काफी एक डेढ़ मिनट का, जिसमें वो मारा जा रहा है, पुलिस वाले को गाड़ी के अंदर मार दिया, दूसरे को अंदर मार दिया, फिर उमेश पाल को दौड़ा कर मारा।
हम्म। हम्म।
जितना हीनियस और जितना दुर्दांत दुस्साहसिक घटना वो थी, मुझे लगता है कि योगी आदित्यनाथ के जो दिमाग को हिला दिया उस घटना ने, क्योंकि उस तरह के वीडियो क्लिप जब वायरल तो उससे पूरे प्रदेश में और बल्कि देश में, पूरे देश में एक बेइज्जती भी होती है।
हम्म। हम्म।
सरकार पर सवाल भी उठते हैं कि देखिए यार, ये तो गैंग्स ऑफ वासेपुर में देखा था हमने, ऐसा होता हुआ, और यहाँ ये खुलेआम गैंग्स ऑफ वासेपुर यूपी में चल रही है, और योगी आदित्यनाथ जी तो ये कहते हैं कि हमारी जो सरकार है लॉ एंड ऑर्डर सबसे बढ़िया है, हम तो उसी के आधार पर जीत के आए हैं।
सही बात। हम्म। लॉ एंड ऑर्डर।
तो वो एक ट्रिगर पॉइंट था।
हम्म।
और आपको बता दूं कि 101 मामले हैं इसके खिलाफ अतीक अहमद के, 101 मामलों में किसी में भी इसको सजा नहीं हुई।
हम्म।
और पहली सजा जो उम्र कैद की हुई वो किसमें हुई?
हम्म।
अभी उमेश पाल वाले में, जो अभी तीन महीने दो महीने पहले हुआ है, पहली सजा उसमें हुई है इसको।
हम्म।
मतलब आप देखिए कि ये सरकार की एक सोच ही है, सरकार अगर चाहे तो किसको सजा नहीं दिलवा सकती। तय किया कि हमें इस मामले में इसे कन्विक्ट करना है, इसके खिलाफ फास्ट ट्रायल चलाया गया, पुलिस ने जल्दी से उसमें चार्जशीट दाखिल की, सब कुछ तेज गति से हुआ। लेकिन पिछले चवालीस साल में मुलायम सिंह, मायावती, इनके सरकारों में इस पर बहुत सारे मुकदमे हुए, किसी में भी नहीं हुआ। और देखिए कितना बड़ा दुर्भाग्य है, इलाहाबाद कोर्ट के दस जज में इनकार कर चुके हैं कि हम अतीक अतीक अहमद की सुनवाई नहीं करेंगे। ऐसा आप लोगों ने फिल्मों में सुना होगा पहले कभी, रियल लाइफ में कभी सुना नहीं होगा।
हम्म।
दस जजों ने लिख कर दे दिया कि भैया हमारी कोर्ट में मत लाना इसका।
हम्म। हम्म।
ग्यारहवें जज ने इसकी सुनवाई की थी, ग्यारहवें जज ने, और 2012 से ये जेल में है, बाहर नहीं आया है तब से।
हम्म।
तो आप समझ सकते हैं कि एक चीज एक ठीक है, आप कानून व्यवस्था पर सवाल उठाइए, हम मानते हैं, लेकिन कानून व्यवस्था पर उस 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 स्टैंड को भी तो समझने की कोशिश कीजिए जो सरकार ने लिया है कि हमें अपराधियों को खत्म करना है, अपराधियों को नेस्तनाबूद करना है।
हम्म।
इसका सीधा सा मैसेज एक और भी था कि लोगों को यह भी लगने लगा था कि साहब ये जो बुलडोजर वगैरह चल रहे हैं ना, इससे अपराधी डरते नहीं है, इससे इन बदमाशों पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, कितने भी बुलडोजर चलवा लो, और सरकार है तो किसी पे भी बुलडोजर चलवा देती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसने मकान पे बुलडोजर चलवा दिया, लेकिन जो जमीन है वो तो अभी भी अतीक अहमद या उसके रिश्तेदारों के नाम पर है, उसे थोड़े ही कब्जा लेगी।
ठीक।
ठीक है, मकान आपने ध्वस्त कर दिया दबाव बनाने के लिए।
हम्म।
तो बहुत कुछ इसमें चल रहा है। और मुझे लगता है कि इसके अभी एक देखिए, दूसरा जो माफिया अभी जेल में बंद है, मुख्तार अंसारी, मुख्तार अंसारी सिर्फ इसीलिए बचा हुआ है कि उसने योगी की जो सरकार है 2017 के बाद से, उसके बाद से क्राइम करना बंद कर दिया है।
हम्म।
उसके बाद से हीनियस क्राइम में डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट बंद हो गया है।
हम्म।
ठीक है, वसूली वसूली छोटे मोटे करते होंगे, लेकिन मुख्तार अंसारी ने अपने आप को वो समझ गया है कि ये इस, इसके राज में अगर गड़बड़ करोगे तो यहां बचने वाले हो नहीं।
बंद हो गया।
तो बहुत सारी चीजें हैं इसमें। और उमेश पाल की हत्या में जो हथियार इस्तेमाल किए गए थे सारे ऑटोमेटिक थे जितने भी थे। उसमें तो कहते हैं कि वो एक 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 उसके एक बार ट्रिगर दबता है तो सात आठ गोलियां निकलती हैं। तो जितने भी उसमें थे, और उन सब हथियारों के बारे में पुलिस ने एक रिपोर्ट भी तैयार कर ली थी। एसटीएफ के पास एक रिपोर्ट थी कि वो हथियार कैसे कैसे स्मगल किए गए, कैसे उन्हें अतीक के गुट ने खरीदा और कैसे उसका सारा जो ये जितनी भी साजिश हुई उमेश पाल की, ये सारी की सारी साबरमती जेल गुजरात में बनी, जहां पर अतीक अहमद पिछले कई सालों से बंद था।
हम्म।
ये तो योगी आदित्यनाथ की सरकार को तो इन्हें यहां पर लाने के लिए बहुत लंबी कानूनी लड़ाई लड़नी पड़ी। आपको याद होगा मुख्तार अंसारी के समय क्या हुआ था, पिछले चुनाव, यूपी के चुनाव से पहले एक साल तक सुप्रीम कोर्ट में लड़ाई लड़ी थी योगी की सरकार ने कि साहब हमें पंजाब में बंद है, हमें सौंप दो इसको।
हम्म। हम्म।
और उस समय भी लोग कहने लगे थे कि encounter करा दिया जाएगा, लेकिन encounter नहीं कराना था, उससे सारे राज उगलवाने थे और उनके पूरे नेटवर्क को ध्वस्त करना था।
हम्म। हम्म।
यही उनकी एक चाल थी इसमें।
हम्म।
अब इसमें देखते हैं और क्या चीजें निकलकर सामने आती हैं। वैसे मुझे तो लगता है कि अगर एसटीएफ के सामने कुछ जानकारियां इसने दी हैं तो निश्चित रूप से वो एक्सपोज होने चाहिए और वो तथ्य सामने आने चाहिए कि साहब अतीक ने किन किन लोगों के नाम लिए थे। और इसमें योगी आदित्यनाथ सरकार को बेदाग तरीके से काम करना चाहिए। अगर इसमें किसी बीजेपी नेता का नाम है, जैसे कि बहुत बहुत ऐसे लोग हैं बीजेपी के साथ भी बहुत सारे लोग ऐसे जुड़े रहे हैं जिनकी आपराधिक बैकग्राउंड रही है और समय समय पर वो इधर से उधर घूमते रहे।
हम्म।
कृष्णानंद राय की जो हत्या हुई थी वो तो उनके बारे में सब जानते हैं, उनकी और जो मुख्तार अंसारी के बीच में कैसी अदावत थी, गैंगवार थी एक तरह की, तो उन सब के नाम एक्सपोज होने चाहिए।
हम्म।
अखिलेश यादव या इन सब लोगों को लगता है कि हम अतीक अहमद के समर्थन में बोलेंगे तो मुसलमान हमें वोट देंगे।
हम्म।
उत्तर प्रदेश के मुसलमानों ने पिछले दस साल से यह तय किया है कि कोई भी आए हम तो वोट समाजवादी पार्टी को देंगे।
हम्म। हम्म।
इसका सीधा सा एक फॉर्मूला है। अभी जब उत्तर प्रदेश के चुनाव हुए थे पिछली बार, तो आपको याद होगा कि मेरे ख्याल में तीस या बत्तीस मुस्लिमों को टिकट दिए थे अखिलेश यादव ने, जबकि मायावती ने अड़सठ और पता नहीं कितने मुस्लिम प्रत्याशी मैदान में उतारे थे, लेकिन मायावती को वोट नहीं दिया मुसलमानों ने।
हम्म। हम्म।
मुसलमानों ने जब आप ये तय कर लेते हैं कि हम तो समाजवादी पार्टी को ही वोट देंगे या फला पार्टी को ही वोट देंगे, तो फिर समाजवादी पार्टी आपको कोई वैल्यू नहीं देगी। उन्हें पता है कि ये हमारे अलावा कहीं और जाएंगे नहीं, हमें ही वोट देंगे, तो क्यों इन्हें टिकट देना, क्यों इन्हें मंत्री बनाना, इनके सामने तो मजबूरी है हमें वोट देना।
हम्म। हम्म।
तो समाजवादी पार्टी को यह नहीं लग रहा कि अतीक अहमद का हम समर्थन कर देंगे या अतीक अहमद के हमले की आलोचना कर देंगे। वो तो इसके बहाने सिर्फ ये दिखाना चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बड़ी खराब है और कंट्रोल नहीं करा पा रहे हैं। जैसे अखिलेश यादव ने कहा कि यूपी में अपराध की पराकाष्ठा है, अपराधियों की भरमार है। अब बताइए, अपराधियों को दूसरे अपराधियों ने मार दिया और पुलिस वालों ने उन अपराधियों को मौके पर ही दबोच लिया, तो इसमें अपराध की पराकाष्ठा क्या हुई, बताइए आप।
कहाँ पे इसमें बताइए कि पुलिस का क्या, इसमें पुलिस की कमियाँ कहाँ हैं?
अ,
और हम तो मीडिया पर्सन है, हमने तो अक्सर इन इस तरह के घटनाओं को कवर किया है। अक्सर जब पेशी पर लाए जाते हैं अपराधी तो मीडिया वाले ऐसे ही पूछ लेते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पर तो। दिल्ली में तो ऐसा संभव नहीं हो पाता, लेकिन जिला जिला स्तर की जो पत्रकारिता है उसमें पत्रकार बड़े प्रभावी होते हैं, सारे पुलिस वालों को वो जानते हैं।
हम्म हम्म हाँ हाँ।
पत्रकार सीधे पहुँच जाते हैं पुलिस की गाड़ी में ही, वहीं पे माइक लगा के पूछ लेते हैं कि भाई बताओ क्या कहना है। तो इसमें कोई पुलिस को ऐसा भी नहीं लग रहा था कि भाई इनकी इस तरह से हत्या कर दी जाएगी और मीडिया पर्सन्स की आड़ में आएँगे तीन लड़के और इस तरह से मार देंगे। तो कुछ ऐसा इसमें कहा नहीं जा सकता। अभी इसमें जो थ्योरी है दूसरी, इस पर क्रैक होगा, इन चीजों को, ये चीजें निकल कर अभी सामने आएँगी। अभी तो ये भी सवाल उठाया जा रहा है कि ये जो तीन लड़के हैं ये एक जिले के भी नहीं है। तो एक इसमें कहना चाहिए कि मुझे लगता है कि ये नौसिखिए लड़के हैं और इन्हें किसी के द्वारा हायर किया गया था इन्हें मारने के लिए। और जो वो जो थ्योरी मैंने बताया कि मीडिया के माध्यम से आई है कि जो पूछताछ चल रही थी पिछले चार दिनों से, बहुत सारे लोग सामने आ रहे थे नाम, मुझे लगता है कि वो वाला एंगल इसमें कुछ ज्यादा प्रभावशाली मुझे नजर आ रहा है। उस, उसी पर आगे कुछ इसमें आउटकम भी सामने आएगा इसका निश्चित रूप से।
हम्म।
अगर आप बताइए कि अगर पुलिस ने उन्हें प्लांट किया होता उसमें कि आपको इस तरीके से आके ऐसे मारना है, तो उन्हें ये नहीं कहा गया होता कि आपको जय श्री राम का नारा लगाना है। इससे तो सीधे भाजपा पर उंगलियाँ उठ जाएँगी।
हाँ।
जय श्री राम का जो नारा लगाया गया है ये भी साजिश का ही एक हिस्सा है कि वो जो लोग अपना दामन बचाना चाहते हैं, जिन लोगों के नाम अतीक अहमद उजागर कर रहा था या अशरफ उजागर कर रहा था, वो लोग ये चाहते हैं कि मीडिया का और पत्रकार जितने भी इस पर जो बहसबाजी होगी उसका उनका ध्यान भटकाया जाए, इसलिए जय श्री राम के नारे लगाए गए। कल तो असदुद्दीन ओवैसी ने तो ट्वीट कर दिया था हत्या के पंद्रह या बीस मिनट के बाद ही, मैं लाइव कर रहा था कल रात, तो असदुद्दीन ओवैसी का ट्वीट आ गया था, उन्होंने लिखा था कि हत्यारे जो हैं वो जे एस आर भी चिल्ला रहे थे।
हम्म।
जे एस आर उन्होंने जय श्री राम को शॉर्ट में लिख दिया था कि प्लानिंग थी वो उसमें सफल रहे अपनी ध्यान भटकाने में।
हम्म।
जय श्री राम और भाजपा के प्रति जो नफरत और निगेटिविटी उन्हें फैलानी थी उसमें तो वो सक्सेसफुल रहे। कुछ अपना दायरा जो है पत्रकारों को खुद ही तय करना होगा कि हमें कहाँ तक जाना है। आपने देखा होगा कि नीरज चोपड़ा भाला फेंकता है जब और प्रैक्टिस करता है तो उसने तय किया हुआ है कि मैं जो अलग-अलग लाइन उसके जो गोल्स होते हैं जहाँ वो 80 मीटर से ज्यादा फेंक देता है, गोल्ड मेडल जीत लेता है, तो उसने एक 60 मीटर का एक पहले लाइन खींची हुई है कि इस 60 मीटर से मैं इधर नहीं आने दूँगा किसी भी हालत में, इससे तो उधर ही गिरेगा मेरा भाला।
हम्म। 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 हम्म।
तो मीडिया को भी एक अपना एक चीजें तय करनी होंगी कि हमें इस पर कितना कवर करना है। मैं आपको बताता हूँ, एक अपना ही अपने निजी अनुभव से एक चीज बताता हूँ आपको। मैं दैनिक जागरण का ब्यूरो चीफ था और एक मेरे एक मित्र थे अमर उजाला के ब्यूरो चीफ थे। तो दैनिक जागरण में और अमर उजाला में बड़ी प्रतिस्पर्धा हमेशा से रहती है। तो उसमें क्या हुआ कि एक बहुत बड़ी घटना हुई देर रात, और लगभग बारह, साढ़े बारह बजे के करीब वो घटना हुई और मेरे क्राइम रिपोर्टर ने मुझे फ़ोन किया और उसके क्राइम रिपोर्टर ने अमर उजाला वाले को फ़ोन किया और बताया कि भाई साहब ऐसे ऐसे घटना हुई है, बताइए कैसे बनानी है।
हम्म।
तो मैंने उनसे कहा कि यार इसमें कंपटीशन की कोई बात नहीं है, आप अमर उजाला के जो क्राइम रिपोर्टर है उनसे बात कर लो कि वो उस खबर को आज कवर करेंगे या कल कवर करेंगे। तो उन्होंने कहा कि साहब उन्होंने तो कहा है कि हम सिटी एडिशन के लिए छोटी सी एक खबर भेज रहे हैं चार लाइन की। तो मैंने कहा तुम भी सिटी एडिशन के लिए छोटी सी चार लाइन की खबर भेज दो, कल डिटेल में छाप लेना इसको। तो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग ये सब चीजें होने जरूरी है। और जो मीडिया पर मैं आपको सवाल उठाए जाते हैं ना कि मीडिया सेंसिटिव नहीं है या मीडिया में कोई मर्यादाएँ नहीं रही हैं, ये हो गया है, फलना हो गया, ढिमका हो गया है, ये सब की सब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की देन है।
हम्म।
प्रिंट मीडिया वाले फिर भी बहुत सेंसिटिव तरीके से और एक लाइन ड्रॉ करके चलते हैं। दरअसल क्या है कि चैनल वालों का क्या है कि अभी एक खबर में कोई बात कही, दस मिनट बाद कोई इनपुट आ गया, उस खबर को पुराने वाली खबर का खंडन कर दो, नई खबर शुरू कर दो। लेकिन जो प्रिंट मीडिया में लिखता है ना पत्रकार, वो छप जाता है, उसे कोर्ट में डॉक्यूमेंट बना के पेश कर दिया जाता है, उसके खिलाफ चली जाती हैं चीजें। तो प्रिंट मीडिया का पत्रकार बहुत सेंसिटिव होता है।
हम्म।
तो अब आप एक बात बताइए, दो हज़ार तेरह में मुजफ्फरनगर में दंगा हुआ, मैं आपको बहुत बड़ा उदाहरण देता हूं।
ठीक।
उसमें हुआ क्या कि पुलिस वालों के इन्वॉल्वमेंट थे, कुछ पुलिस वालों ने अंदर की जानकारियां दी थी, मीडिया को बहुत सारी चीजें छप रही थी। उसमें क्या हुआ कि आज तक वालों ने एक स्टिंग ऑपरेशन किया और उस स्टिंग ऑपरेशन में उन्होंने दो तीन पुलिस वाले ऐसे कैमरा रखा नीचे और दो तीन पुलिस वालों से कुछ चीजें कहलवा दी कि हाँ यार आजम खां का फोन आ गया था, फिर उसके सामने कौन रोक सकता है फलाना।
हम्म।
एक, एक आप ये बताइए कि एक जो पुलिस का एक कांस्टेबल है जो रोज आपके साथ उठता बैठता है, चाय पीता है, जब भी आप थाने में जाते हो आपको आइए भाई साहब बैठा के अपनी कुर्सी के बगल में आपको बैठाता है, आपने उसी का स्टिंग कर दिया, आपने उसको मरवा दिया। उसने तो आपके गुड फेथ में या आपको आपसे अपनी यारी दोस्ती का हवाला देकर आपको बता दी सारी बातें कि साहब आजम खां का फोन आ गया था कि इन लड़कों को रातों रात छोड़ दो जिनके ऊपर रात में अगले दिन दंगा हुआ था। तो आपने खुद ही अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारी। उसके बाद पूरे जिले के जो पुलिस वाले थे उन्होंने कह दिया था हम किसी पत्रकार से इवन फोन पे भी बात नहीं करेंगे, किस कोई इंफॉर्मेशन शेयर नहीं करेंगे हम। नुकसान हुआ है इसमें, इससे पत्रकारों की जो सूत्र हैं वो बंद हुए हैं, कम हुए हैं, कमजोर हुए हैं, तो पत्रकारों की कवरेज पर फर्क पड़ा है। टीवी चैनल वाला तो कुछ भी कह देता है, सनसनी फैला देता है कि अतीक और अशरफ को दफनाया गया वहां पे, उनकी दफनगी हुई लगभग आठ बजे के आसपास प्रयागराज में।
हम्म।
और रात के विजुअल्स आप एएनआई का अगर ट्वीट हो आप उसे चला कर देखो, उसमें, उसमें ऊपर लिखा हुआ है साफ कि ये भी खबर है कि उनके जो दो माइनर बेटे हैं जो जेल में हैं, छोटे वाले बेटे, बाल सुधार गृह में उन्हें लाया गया कि बाप को कंधा देने के लिए और सुपुर्दगी कर, कराने के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उसमें खबर में यह भी लिख दिया गया है कि ट्विटर पर किसी पत्रकार ने लिखा है यूपी के कि चर्चा है कि शाइस्ता परवीन जो इसकी बीवी है अतीक की, जो फरार बताई जा रही है, कि वो भी मौके पर पहुँची है।
हाँ।
अरे भाई वो पचास हजार की इनामी है, वो मरेगी वहाँ मौके पर पहुंचकर। पुलिस को पता नहीं है कि वो मौके पे आएगी तो पकड़ी जाएगी। देखिए अदर स्टेट का तो मैं अभी कुछ कह नहीं सकता इस बारे में, लेकिन उत्तर प्रदेश में ये कोई नई बात नहीं है। 2017 में जब योगी आदित्यनाथ सीएम बने थे, आपको याद होगा कि 2017 का चुनाव योगी आदित्यनाथ के चेहरे पे नहीं लड़ा गया था, नरेंद्र मोदी के नाम पर ही लड़ा गया था वो।
हम्म। हम्म।
और जब योगी आदित्यनाथ सीएम बने थे तो उस समय उन्होंने कहा था कि किसी भी अपराधी को बख्शा नहीं दिया जाएगा, उस पर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का ठप्पा लगा हुआ हो, कुछ भी हो, सबके साथ समान ट्रीटमेंट होगा।
ठीक बात।
और उन्होंने एक बड़ा मैसेज दे दिया था जिस पर भाजपा के लोगों ने भी बड़ी नेगेटिव प्रतिक्रिया दी थी। उन्होंने ये कह दिया था कि अगर कोई भाजपा वाला आपके पास सिफारिश लेकर आए किसी अपराधी की, पुलिस वालों के पास, तो आपको उसकी सुननी नहीं है।
हम्म।
भाजपा नेताओं ने नाराजगी जताई थी कि वाह साहब, हम किसी की सिफारिश लेकर जाएँगे तो पुलिस वाले हमारे सिर पे सवार हो जाएँगे, हमारी नहीं चलेगी तो फिर हमारी सरकार का फायदा क्या।
ठीक। हम्म।
लेकिन इसका जो दूरगामी एक सोच देखिए योगी आदित्यनाथ की, इसका लाभ उन्हें मिला 2022 में।
हम्म।
2022 में तमाम ये जो पत्रकार घूम रहे थे माइक लेके, अजीत अंजुम और फलाना ढिमकाना, और ये सब दिखाते हुए घूम रहे थे कि साहब देखिए योगी आदित्यनाथ ने ये करा दिया, फलाना ये करा दिया, इनके राज में ये हुआ है, वो हुआ है, वो। लेकिन जब ये गाँव में जाते थे तो लोग इन्हें बताते थे कि हम वेस्ट यूपी में एक, एक प्रचलित भाषा है, धी बेटी, मतलब क्या कहना चाहिए कि बेटी बहू जो होती है उनके बारे में शब्द इस्तेमाल करती हैं गाँव की महिलाएँ कि भाई योगी का जब से राज, राज आया है, हमारी धी बेटी रात के 12 बजे भी घर से बाहर निकलती हैं या सड़क पे घूमती हैं या अपने जंगल में कोई जाता है तो उसे खतरा नहीं होता।
हम्म। हम्म। सुरक्षित।
वरना पे एक इनके इनके राज में तो ये होता था कि गाँव में आपको पता ही है कि शहर से जब लोग मजदूरी करके किसान या जो मजदूर हैं अपने गाँव लौटते हैं, किसी का गाँव शहर से 5 किलोमीटर दूर है, नहर की पटरी है छोटी छोटी या नदी की किनारे किनारे वो जा रहा है अपनी बाइक से या स्कूटी से, उससे छीन लेते थे। दिन छिपते ही 3 बजे के करीब वारदात हो जाती थी।
हम्म।
आज जाइए आप रात के 12 बजे अपने खेत पर चले जाइए, आराम से जाके सोइए, आपको कोई कुछ नहीं कहेगा। तो लॉ एंड ऑर्डर पर योगी ने 22 का चुनाव जीता और 24 के चुनाव पर मैं बार बार कहता हूँ, अभी भी कह रहा हूँ कि 80 सीटों में से मैक्सिमम सीटें उत्तर प्रदेश इस बार जीतने जा रहा है और इसमें अब नरेंद्र मोदी के करिश्मे की कोई जरूरत नहीं है उत्तर प्रदेश में। योगी ने वो काम कर दिया है जिसकी, जिसके लिए यहाँ की जो लोग हैं वो लगभग, आपको बताऊँ, लगभग 35-40 साल तरसे हैं।
बिल्कुल।
कभी ऐसा अभियान विश्वनाथ प्रताप सिंह जब यहाँ चीफ मिनिस्टर बने थे, वीपी सिंह, जिन्हें राजा साहब कहा जाता था, प्राइम मिनिस्टर भी रहे बाद में 89 में, जब वो चीफ मिनिस्टर बने थे यहाँ पर, तो उन्होंने एक बहुत बड़ा अभियान यहाँ के डाकुओं के खिलाफ चलाया था।
हम्म।
आपने फ़िल्में देखी होंगी, डाकू सुल्तान, मलखान सिंह, फूलन देवी, इतनी सारे डाकू चंबल में जो मध्य प्रदेश और यूपी का झांसी का जो मिला हुआ इलाका है, वो ग्वालियर इस इलाके में डाकुओं का बोलबाला था और ये इन, इन्हें भी पॉलिटिकल शेल्टर था।
हम्म। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
उस समय डाकू थे और बाद में ये इस तरह के माफिया आ गए। तो विश्वनाथ प्रताप सिंह ने जड़ से खत्म कर दिया था और इसमें उनका सहयोग किया था।
हम्म।
वहाँ अर्जुन सिंह चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे। फूलन देवी ने जाके वहीं पे सरेंडर किया था, मध्य प्रदेश में ही जाके सरेंडर किया था, क्योंकि उसे इतना खौफ हो गया था उत्तर प्रदेश की पुलिस का कि मैं अगर यहाँ सरेंडर करूँगी तो मुझे encounter में मार दिया जाएगा।
हम्म हम्म। ठीक बात।
तो योगी आदित्यनाथ ने वो काम कर दिया है कि अब उन्हें किसी करिश्मे की ज़रूरत नहीं है, उनका काम बोल रहा है।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रवीना टंडन और आप देख रहे हैं हर्ष की बात। हर्ष जी एक बहुत ही सीनियर और बहुत ही समझदार जर्नलिस्ट हैं एंड uh, मेरे मित्र भी हैं, तो बहुत खुशी है मुझे आपको बताने के लिए कि उनका ये जो यूट्यूब चैनल है uh, बहुत ही कामयाब है और उसके लिए मैं उनको बहुत मुबारकबाद देना चाहती हूँ। एंड uh, एक चीज़ ज़रूर कहूँगी उनके लिए कि वो बहुत एक अच्छे इंसान भी हैं। इंसान होना बहुत ज़रूरी है लाइफ में, क्योंकि वो अपने आप अपनी लिखावट में आ जाता है। तो बहुत ही कम ऐसे हमारे होनहार जर्नलिस्ट रह गए हैं हमारी इंडस्ट्री में जो सोच कर और समझदारी के साथ, रिस्पॉन्सिबिलिटी और ज़िम्मेदारी के साथ आर्टिकल्स लिखते हैं। सो कॉन्ग्रेचुलेशंस हर्ष जी, एंड आप लोग ज़रूर देखिए, लाइक कीजिए हर्ष की बात।